हाई फ्रेंड्स आज हम देशी टींड सी है उसकी सबजी है वो मनाएंगे जिसके लिए हमने लगबबग तीन सो ग्राम के लगबग टींड सी है उसको काट लिया है अच्छी तरह से छोटे-छोटे पीस में इसके लावा हमने डेट चमच छोटा चमच नमक लिया है लौसन ल साले में मिला करके डालेंगे जिसकी इस करी है वो बहुत इच्छी है वो आपको दिखेगी और बहुत स्वाद भी बहुत अच्छा है वो आएगा ऐसी सबजी टींड सी गया आपने आज तक नहीं खाई होगी देखे टींड सी में जो दही मिल जाएगा तो उसका जो टेस् आएगे अगर तेल गरम हो जाने के बार इसमें जीरा डालेंगे थोड़ी सी अजवाइन डालेंगे इससे जो आजमा है बड़ा अच्छा रहता है मेरी जोर रेस्पी में आपको आजवाइन है वो डाले भी मिलेगी क्योंकि हाजमे के लिए जवाइन वह बड़ी अच्छी मानी जाती है देखिए जो जीरा है हमारा गरम हो रहा है अब इसको हलका ब्राउन होने तक हम इससे हमें पता चल जाएगा कि जो तेल है वो हमारा सर्फेस पर आ गया है अब देखिए सब चीजों को हम मिला लेंगे लुशन नमक मिर्ची पाउडर धनिया पाउडर हल्दी पाउडर इसे मिक्स अप करेंगे तो यह थोड़ा सा पाने डाल करके हम इसे अच्छी तरह से मिक्स अप करेंगे ताकि सारे मसाले हो अब अब देखिए अब दो मसाले हैं हम जो मारे प्याज हब लग लग पक चुकी है इसमें मसाले जो मिक्स अप किये थे वह डाल देंगे और उसे तीन चार मिनट के लिचे तरह से अब देखिए यह जो मसाला है हमारा तेल को अलब छोड़ने लगा है यानि कि अपने में है अब देखिए इस पाज़ टेस्ट है वह बड़ा है अच्छा आएगा और कलर देखिए आप दिन सुनेहरा लाल बड़ी लाजवाब सब्जी रंती है जो स्वास्ते के लिए भी काफी लाग प्रद रुटी है बदारों में जो टिंडे मिलते हैं उन् देखिए अच्छी तरफ पकने देंगे हम अब देखिए इसमें ने लिया था लगभग वह सो चुराम के लगभग उसे हम डालेंगे और इसे मिलाते रहेंगे नहीं तो यह जो अध्रिये वह फट जाएगा और जो हमारा जो मसाला है वह खराब हो जाएगा अच्छी तरह स कि देखिए देखिए हमारा मसाले ने पूरा अब्जरब कर लिया है कि देखिए इसका रंग कितना अच्छा लग रहा है कि देखिए जो ग्रेवी है तोड़ी गाड़ी होती जा रही है इसको लगब हमने पांच से साथ मिनट पताया है तब ही जो भी है वो उसकी दूशारे करन है वो मसाले में बिल रहे हैं अब देखिए जो तेल हमारा सर्फेस ब्या गया है अब इसमें जो टींट सी हमने जो काटी थी वो इसमें डालेंगे और अच्छी तरह से मिक्स अप करेंगे देखिए अमने जो अपनी टींट सी है उसमें डाल दी और अच्छी तरह से मिक्स अप करेंगे यह देखिए अच्छा लग रहा है कि अच्छी तरह से मिक्स अप करेंगे तीन बड़ी चमस इसमें पानी डालेंगे लगभग एक गिलास की लगभग और इसे ढखकर पकने के लिए पांस से साथ मिनट तक हम चोड़ेंगे यह देखिए अब देखिए हमारी जो सब्जी है वो लगभग प ताकि जो टेष्ट है हमारी सब्जी का वो रदीक अच्छा हो हो जाए जो देखिए जो फ्ले में हम बुन करेंगे यह देखिए कितनी अच्छी सब्जी हमारी त्याग हुई है इतना अच्छा ग्रेवी है कितना रंग अच्छा है वो आया है प्लीज आप अपने घरमे भी लोग जुरूर इसे ट्राइ करें बहुत अच्छी सब्जी बनती है स्वास्ते के लिए भी बड़ी लाप्रद माने जाती है इसमें कोई मिलावट नहीं होती यह खेतों में जो यह देखिए इतने अच्छी ग्रेवीरूस का जो कलर है वो आया है प्लीज मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें शेयर करें धन्यवाद